दोस्तों आज के लेशन में हम 38 संटेंस लाएं हैं जो कि आप डिली यूज कर सकते हैं मेरे चैनल को लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए पहला सेंटेंस है मैं जनौरी में पैदा हुआ था उसको इंगलेश में कहेंगे आई वस बोन इन जैनौरी में नेक् 22 में कमपनी छोड़ी I left company in 2022 next sentence is मैं आदे घंटे में निकलूंगा I will live in half an hour next sentence please मैं सकालो में रहता हुँ I live in सकालो next sentence देखिए वे अमेरिका में पढ़ाई करेगा he will study in America अगला sentence मुझे इस मुबाईल में गाने नहीं मिले English में कहेंगे I found no song in this mobile next sentence देखिए हमने ये किताब में पढ़ा है we have read it in the book अगला sentence देखिए आदे घंटे में निकलेगा I answer will live in half an hour next sentence मैं बैंक में काम करता हूँ I work in bank अगला sentence देखिए मैने कंपुटर में ये फोटो देखिए I saw this photo in computer next sentence ये गाना तुमारे मोबाईल में है this song is in your mobile next sentence देखिए कॉफी को कप में डालो English में पूर देखिए कॉफी को कप में डालो next sentence वो कमरे में जा रहा है he is going into the room next sentence देखिए ये ट्रेन समय पर पहुचेगी this train will reach on time next sentence देखिए ये ट्रेन समय के बाद पहुचेगी this train will reach after time अगला sentence है मैं तुम्हारे निकलने से पहले आऊंगा English में कहेंगे I will come before you leave next sentence देखिए वो मेरे सामने खडा था he was standing in front of me next sentence देखिए वो मेरे सामने टिक नहीं सकता he can't stand in front of me next sentence मैं तुमसे दस बजे के बाद मिलूंगा I will meet you after ten next sentence देखिए मैं उसके बाद पहुचा I reached after him next sentence देखिए मैं उनके बाद पहुचा I reached after them next sentence देखिए मैं अपने प्रोफेसर के पीछे पढ़ गया था I was after my professor मैं तुम्हारे जाने के बाद आउंगा I will come after you leave next sentence देखिए वो रहूल से दस बजे के बाद मिला he met Rahul after ten next sentence पुलिस चोर के पीछे पढ़ी हुए है the police is after the thief next sentence देखिए मुझे किसी के द्वारा रोका गया I was stopped by someone next sentence उसे भीजा जा सकता है he could be sent उसको दूसरे टेंस से कहेंगे he may be sent उसको और खहा जा सकता है he might be sent next sentence देखिए मैंने बस से यातरा की I traveled by bus next sentence वो दोफर की flight से आ रहा है he is coming by the noon flight next sentence देखेंगे मैं चार बजे तक निकल जाऊंगा उसको इंग्लिस में कहेंगे I will leave by 4 o'clock next हम सुबह तक यह खत्म कर देंगे we will finish it by morning next sentence देखें हम सुबह तक यह निप्टा देंगे we will finish it by morning दोनों sentence को हम इंग्लिस में इखी डंग सकते हैं next sentence देखें हमें सुचित क्या गया we were informed अगला sentence देखें उसे ममी ने डाटा he was scolded by mom next sentence मैं बाइक से जिम जा रहा था I was going to gym by bike मैं साम साथ बजे जिम जाता हूँ I go to gym at 7 p.m. मेरे चैनल को लाइक किजे शेर किजे सब्सक्राइब किजे वीडियो देखने के लिए थैंक यू सुन्से कर दो